बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम असलाम अलेकूम इस अमानुला यूर वाचिंग मैं यूट्यूब चैनल डॉक्टर अमान्स वीडियो डियर वीवर आई होब क्या आप लोग ठीक ठाक होंगे खेर खेरियत से होंगे आज मैं आप लोगों से डिसकस करूंगा तीन इंपोर्टे टेस्ट नंबर टू केलिबरेशन ओफ एन इंस्ट्रूमेंट नंबर थी कंट्रॉल तो यह तीन चीज़े हम डिसकस करेंगे वीवर लेट स्टार्ट और टॉपिक फर्स्ट फोल वर दो यू मीन बाई गोल्ड स्टेंडर टेस्ट ठीक है आप लोग ने यूजूली सुना हो कि अगर यूजूली यह होता है कि एक डिजीज की डाइग्नोजिस के लिए भी हव डिफरेंट टेस्ट ठीक है अब नाव देर इसक्वेशन के विच वन इस गोल्ड स्टेंडर एमंग इस अवेलिबल टेस्ट तो वो टेस्ट जिसकी स्पेसिपिसिटी और सेंसिटिविटी दिशी तॉसरी चीज है क्याली आवेलिबल टेस्ट में सबसे ज्यादव होगी देट वूड बीडा डाइग्नोज्ट यजिवन बृटिकूलर टीजीज कर्फिरेंस इस गोलते ह hé । बोलते हैं। तो यूजूली इस तरह सुनने में आता है कि फना इंस्ट्रॉमेंट की केलिबरेशन आउट हो गई है इस इंस्ट्रॉमेंट की केलिबरेशन आउट हो गई है इस इंस्ट्रॉमेंट की केलिबरेशन आउट हो गई है इस इंस्ट्रॉमेंट की केलिबरेशन आउट हो गई है सिंपल करके बताता हूँ आप लोग को कैलिबरेशन यह है कि आप किसी इंस्ट्रूमेंट की एकुरेसी जो है वो इस्टेबलिश करते हैं एक पर्टिकुलर एनलाइट या आपके टारगेट एनलाइट की मेयरमेंट के लिए तो इसको कहते हैं कैलिबरेशन आप इस तरह भी समझ सकते हैं जोड़ा सा एक्सप्लोर करता हूँ जब आप किसी इंस्ट्रूमेंट पे कोई क्रेस्ट्राइट की इंस्ट्रेशन मेजरों करते हैं जिस तर है क्लुकोज है क्लेस्ट्रोल है वाइटमेंटे है लिपिट है केल्शियम है और बहुत सारे क्रेस्टिट एनलस जिनकी वेलियो再 जिनki concentration जो है वह quantitative form में आती हैं जैसे 10 mg, 20 mg, 50 mg and so on तो जब आप किसी instrument को quantitative analyte देते हैं in the form of sample तो वो instrument जो है वो उस quantity को उस concentration of a particular analyte in the sample को एक response develop करता है ठीक है और वो response जो है instrument पर read करके आपको display पे देता है कि यह जो आपने sample दिया था इसमें आपके target या आपके desire analyte की concentration यह है और यह response जो है यह specific होता है per unit of your target analyte यह अगर glucose है तो 1, 2, 3, 4, 5, 10 तो per unit concentration के हिसाब से यह response specified होता है instrument का तो जब instrument का यह response disturb हो जाता है तो पिर हम यह कहते हैं कि यह instrument जो है इसकी calibration out हो गई है क्योंकि वो जो concentration है आपकी target analyte की या आपकी desire analyte की वो उस concentration को जो response build करता है वो response disturb होता है तो इसलिए जो measurement देता है वो measurement accurate नहीं होती तो आपको दुबारा instrument को calibrate करना पड़ता है अब क्या करते हैं तो आप calibrate करते हैं इंस्ट्रुमेंट को यह निकिए आप instrument के इस वाली response को specify करते हैं according to the instruction of manufacturer और इसको हम कहते हैं calibration और calibration के different methods which are used in the laboratory लेकिन वो इस lecture का हिसा नहीं है आज हम सिर्फ इसको understand करेंगे कि वर डू वी रियली मीन बाई calibration अब इसके बाद एक और चीज़ आती है laboratory में control control run हुआ control run नहीं हुआ control की reading क्या आई control chart कहा है तो यही बाते आप रोजाना laboratory में सुनते हैं जब आप laboratory bench पे काम करते हैं तो control की हमें जरूरत क्यूं पैश आती है और हम control क्यूं run करते हैं हम control इसलिए run करते हैं let's say मैं chemistry के bench की example देता हूं कि आप clinical chemistry में काम करते हैं और आपने instrument को calibrate किया ठीक है अब आप जो है उस पर test run कर रहे हैं आपके पास test specimen आ रहे हैं आप run कर रहे हैं आपके पास result आ रहे हैं और आप result जो है वो आगे पास कर रहे हैं अब the question is that who will tell you that your results are accurate कौन आपको बताएगा कि आप जो ही result generate हो रहे है instrument से यह जो है यह accurate है यह true value calculate कर रहा है यह true value को मैयर कर रहा है तो इसके लिए आपको एक check की जरूरत है and that check is known as control तो इसके लिए फिर आप sample के साथ साथ control भी run करते हैं ठीक है control जो है अगर chemistry की हम बात कर रहे हैं तो चुंके chemistry में हमारे पास mostly quantitative analyte होते हैं तो पिर हम control भी quantitative control run करते हैं जैसे अगर glucose है तो glucose quantitative analyte है तो पिर हम non concentration का control लेते हैं ठीक है और वो हम run करते हैं और कुछ labs में या कुछ quantitative analyte में हमें normal control abnormal high control and abnormal low control की भी ज़रूरत पड़ती है क्यूंकि हम यह भी देखना चाहते हैं कि ठीक है normal range में तो instrument value सही दे रहा है लेकिन जो abnormal high है या abnormal low है वहां पर भी instrument accurate value दे रहा है या नहीं दे रहा है तो इसके लिए भी पिर हम abnormal high और abnormal low control run करते हैं और उनकी values हमें already known होती है बाकि बिल्द कुल हम उसको उसी तरह run करते हैं जिसी तरह हम लोग test sample को run करते हैं on the instrument ठीक है तो जब आप control run करते हैं और आपका control ठीक आता है तो फिर इसका मतलब यह है कि आपका जो sorry थोड़ा सा screen disturb हो रहा है तो मिझे थोड़ी सी video disturb करनी पड़ेगी I'm sorry अच्छा तो अगर आप control run करें और आपका control ठीक आ रहा है तो it means that your results are accurate लेकिन अगर आपका control ठीक नहीं आ रहा तो it means that there is something wrong with your diagnostic accuracy तो हर test में हमारे पास 3 चीज़े आती है number one आपका technique जिसमें आपकी skills और आप सारे जो step कर रहे हैं यह सारी technique में आती है number two आपका instrument number three आपका reagent तो अगर आपका control सहीं नहीं आ रहा तो आपने instrument की calibration और other parts reagent की lots और उसकी expiry वगएरा यह चीज़े चेक करनी है और number three आपने यह देखना है कि आपका जो technique है वो भी ठीक टाक हो रहा है तो इसलिए control जो है control work as a check to monitor the diagnostic accuracy of your oral diagnostic performance I hope कि आपको इस शोट वीडियो अच्छी लगी होगी जो भी वर पहली दफा मेरे चैनल पर आये हैं मैं उसे subscription के लिए request करूंगा please subscribe my channel और साथ ही साथ आप bell icon को भी प्रेस करें ताके मेरी नहीं आने वाले वीडियो की notification आपको बरवक्त मिलती रहे thank you so much for watching my youtube channel free a manila